हलो हाई सलाम नमस्ते वालकम यू ओल वन्स अगेन और उतकर स्मार्ट ए लर्निंग प्रोग्राम दिस यूर मेंटर राहूल पर्मार फॉर अपलोगों के सामने और वो क्या है फटा-फट से देखेगा बड़े-बड़े लैटर्स में लिखा है डिलेट पार्ट फॉर और सीनियर सेकेंडरी एग्जामिनेशन 2021 और ये डिलेटेट पोर्ट जो है ये आरबी एसी वाले बच्चों के लिए है बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजूकेशन राजस्थान ने अपने जितने भी सब्जेक्स है और बोस सब में से कुछ ना कुछ कोर्स कम किया है और मेरी ये र चलिए बच्चों आप सब एवर रेडी हैं हमेशा रेडी रहते हैं इन सारी चीजों के लिए सो सबसे पहली जो चीज है क्यों जरूरी है हमको डिलेटेट पोर्टें जानना बिकोज यही कोर्स हमारा ट्रैक है और अगर हमें ट्रैक पता चलेगा तो हम लोग अपनी गाड पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना इस पर्टिकुलर एक्जाम के लिए ताकि इन मार्ग जो है वो बहुत अच्छे से आ सके हैं ओके सो सबसे पहला है माइक्रो एकनोमिक्स क्लास 12 रबी एसी बोर्ट बोर्ट ऑजमेर ने जो कोर्स डिलेट किया है जो टॉपिक्स और इस पूरी के पूरी यूनित नहीं डिलेट करिये बकाउस उस रे उनित में सिरफ और सिरफ एक ही चैप्टर है और इस चैप्टर का कुछ पार्ट जो है बोर्ट ने डिलेट किया है बच्छो एंडट पार्ट इस production possibility curve concept of opportunity cost and marginal opportunity cost means you have to understand the entire introduction of the chapter but ये जो तीन बाते है production possibility curve, opportunity cost and marginal opportunity cost that you have no need to study और ये actually हुआ है बच्छा partly okay so chapter जो हुआ है वो partly delete हुआ है पूरा delete नहीं हुआ हो chapter Okay, so unit number one है, chapter number भी one है, chapter number भी one है, next देखें जरा, next is unit number two, और unit number two है, it's all about the consumer, that is consumer behavior, consumer कैसे behave करेगा, और unit में क्या क्या बात है, unit में सबसे पहला है consumer equilibrium, उसके बाद में है theory of demand, उसके बाद है elasticity of demand, so consumer equilibrium का portion है, that has been completely deleted, पूरा पूरा दिलेट कर दिया गया है, chapter number two, consumer's equilibrium is completely deleted, पूरा पूरा दिलेट कर दिया गया है, बच्चों, अब आपको सिर्फ और सिर्फ demand पढ़ना है, elasticity of demand पढ़ना है, utility analysis, indifference curve analysis, you have no need to study, आपको नहीं पढ़ना है उसे, so chapter number two, consumer equilibrium is also completely deleted, बच्चों, completely delete हो चुका है, पूरा पूरा दिलेट हो गया है, आपको utility नहीं पढ़ना, ओके, आपको indifference नहीं पढ़ना, ओके, indifference नहीं पढ़ना, ये भी नहीं पढ़ना, ये भी नहीं पढ़ना, सिर्फ और सिर्फ आपको पढ़ना है, demand और elasticity of demand, ओके, next is unit number three, that is producer's behavior, कैसे भया producer react करेगा, उस producer के behavior को समझने के लिए, सबसे पहले हम supply समझते हैं, production function समझते हैं concept of production समझते हैं, concept of cost समझते हैं, concept of revenue समझते हैं, then firm का equilibrium कैसे होता है, इस बारे में बात करते हैं, so, इसी क्रम में हमें, in this series, what we need, what we have to study and what we have not to study, okay, so chapter number six है, production function, production function, जो है chapter number six, वो आपको नहीं पढ़ना है, इससे पहले बारा जो chapter है, that is theory of supply, पढ़ेंगे आप लोग, production function नही revenue नहीं पढ़ना, लेकिन, जो equilibrium of firm है, वो भी delete किया गया है, so, देखें जरा, chapter number six, production function, नहीं पढ़ना है, आपको, simple theory of supply पढ़ना है, और concept of production पढ़ना है, okay, concept of cost भी पढ़ेंगे, but concept of revenue delete कर दिया गया, okay, and equilibrium of firm भी delete कर दिया गया, reason being, जब revenue पढ़ोगे, तभी equilibrium पढ़वा है, okay, so, क्या-क्या चीज़ने delete हुए है, देखें जरा, production function delete हुआ है, concept of revenue delete हुआ है, chapter number 10, equilibrium of a firm भी delete हुआ है, किसमे से unit number, three में से producers behavior, अर्शा, marks में कोई change नहीं है, micro में, जितने marks का units थे, 5, 12, 12, 11, उतने ही marks की unit है, उतने ही marks की unit है, marks में कोई change नहीं है, वाय सिर्फ chapters eliminate किये है, next is, unit number four, that is, forms of market and price determination, forms of market and price determination, in this particular unit, chapter number 13, market equilibrium is deleted, market equilibrium जो है, यह पूरा पूरा chapter बच्चों delete कर दिया गया है, complete chapter has been deleted, complete chapter is deleted, complete chapter, complete chapter, complete chapter, complete chapter, complete chapter, किया है, बाकी सारी units में से, सिरफ और सिरफ पूरे पूरे चैप्टर से delete होए हैं, बच्चों, ओके, सो यह है, micro economics, फटा फट से नजर डालिए, फटा फट से नजर डालिए, quick, clear है सबको, ठीक है, सो यह सारी सीज़े है, micro economics के अंदर, chapter number one, chapter number two, chapter number six, chapter number nine, chapter number ten, and chapter number 13, इस में है, हम लोग, what portion has been deleted, okay, so unit number five है, आपका, concept of national income, क्या है, बच्चों, concept of national income, and in the concept of national income, chapter number 15, that is, national income, and its related aggregates has been deleted, basic introduction आपको पढ़ना है, aggregates आपको नहीं पढ़ने है, methods फिर पढ़ने है, means, method को समझने के लिए, aggregates तो समझना ही पढ़ेगा, बच्चों, लेकिन, जो basic aggregates आपको given है वो सारे aggregates आपको पढ़ने के जरूद नहीं है, लेकिन, उनका basic introduction, basic knowledge तो लेना लेना और लेना ही पढ़ेगा, at least starting के 8 aggregates का knowledge आपको चाहिएगा, okay, so, although chapter number 15, national income, and its related aggregate, as a chapter, क्या हुआ है, बच्चा, delete हुआ है, और complete chapter, delete हुआ है, no part, complete chapter has been removed and deleted, for the year 2020, 2021 examination, okay, यह सब हो रहा है या, corona period की बज़े से, okay, next is unit number 7, unit number 6 है, आपका money and banking, okay, unit number 6 है, आपका money and banking, उसमें से कोई बर deletion नहीं है, सिरफ और सिरफ unit number 5, then unit number 7, determination of income and employment में से क्या delete हुआ है, देखें जरा, income and employment determination में से chapter number 21, income and output का determination, and chapter number 22, concept of excess demand and deficit demand, बहुत सारी चीज़े रिमूव कर दिये, यू समझ ली इन्होंने, इस chapter में से, जो main चीज़े थी, उसी को हटा दिया, सिरफ basic introduction रहे गया, that is consumption function, investment function and saving function, सिरफ ये तीन चीज़े रहे गया ही, rest, everything is deleted, okay, किस तरह से income and output का determination करेंगे, how equilibrium will be decided, and how, when a market, when an economy will be in, this equilibrium, तो क्या होगा, excess demand, efficient demand आएगा, और excess demand, efficient demand को solve कैसे करते हैं, that has also been deleted, okay, chapter number 21, chapter number 22, important chapters थे, but delete हो चुके हैं, macro में से, okay, next is unit number 8, okay, unit number 8, unit number 8, concept of budget and international trade में, chapter number 24, concept of international trade पूरा पूरा हटा दिया, means, अब unit में सिरफ budget है, अब unit में सिरफ क्या है, बच्चा, budget पढ़ना है आपको, and international trade जो है, that has been completely removed, बिलकुल remove कर दिया गया है, okay, मजा आ रहा है, सब लोगो को सुनके, क्या रहे सर, ये भी remove हो गया, वो भी remove हो गया, बट भाया, knowledge तो लेनी ज़रूरी थी, okay, take it positively as well, take it negatively as well, बट अच्छा है, आप लोग सब पढ़ियेगा, सब चीजें पढ़ाई जाएगी आपको, don't worry, okay, लेकिन हाल फिलार के लिए पहले course करेंगे, next is chapter number 9, छोट two सा chapter था, very small chapter it is, holding or consisting only two marks, और ये दो marks add हुए है, सीधा सीधा, unit number 6 में, that is money and banking में, that is money and banking में, so cashless transaction का जो छोटा था chapter था, that is chapter number 25, cashless transaction, ये भी क्या हो चुका है बच्छा, remove हो चुका है, this has also been completely removed, marks में कोई change नहीं है, जो units के marks थे, वो as it is है, सिर्फ और सिर्फ जो cashless transaction, जो chapter delete हुआ है, that was holding a, that was framing a complete unit, वो जो marks है, वो money and banking में add हो गए है, means जो money and banking है, now it is not of 10 marks only, it is of 12 marks, फटा फट से नजर डा लिए आप लोग मैक्रो एक्कोनोमिक्स पे, quickly, have a look, ओके बच्चा, so clear है, आप लोगों को पूरा-पूरा syllabus, अब क्या-क्या चीज़ने delete हो गई है, और क्या-क्या चीज़ने remaining पढ़ने, यहन सब को हटा के, जो भी remaining portion है, that you have to study, and मैंने again and again बता है, cashless transaction जो पूरी unit consist करता था, अकेला chapter, that was of 2 marks, यह 2 marks add हुए है, यह 2 marks add हुए है, in unit number 6, money and banking में, okay, so money and banking जो है, वो 10 marks का ना होकी, अब कितने का हो गया बच्चा, 12 marks का हो चुका है, clear है, so stay tuned with us, please like this video, okay, and also subscribe to our channel, so that you can receive more updates on this, thank you so much my students.